दमस्कार एक बड़ी खबर आ रहे हैं मुंबई से और खबर है NCB से जूड़ी हुई क्योंकि NCB के दफ्तर में आग लग गई है पड़ी जानकारी यह आ रहे है कि जिस दफ्तर में आग लगी है उसी दफ्तर में जो ड्रक कनेक्शन से जूड़ी हुई तमाम जो फाइले थी वो रखी गई थी और अगर इन फाइलों को नुकसान पहुंचता है तो आप समझ लिजे कि जाच में इसका सीधा असर देखा जाएगा आपको जानकार देदे इस वक्त क्या अपडेट है वहां से NCB की जिस दफ्तर में जिस कमरे में आग लगी है उसी कमरे में ठीक उसी कमरे में रखा हुआ रखी गई थी वो सारी फाइलें जो की रिया चक्रवर्ति और पूरे ड्रग कार्टिल ड्रग एंगल के मामले से जुड़ी हुई थी ये क्या है? NCB का ये दफ्तर बालार्ट पियर में एक सेंज बिल्डिंग में है जिसमें आग लगी है आग पर खाब हुपाने के लिए फिलाल दमकल की गाडिया पहुची लेकिन दमकल की गाडियों के पहुचने के टाइमिंग पर भी सवाल उठ रहा है आग लगने के काफ अलतर मेंबर डली लोट आये थे और डली लोटने के बाद जाच पे थोड़े दिनों तक के लिए थोड़े दिन के लिए उसे रोग दिया गया था जाच रोग दी गई थी और इसके बाद से अब ये आग लगने की जानकारी सामने आ रही है अगर किसी भी फाइल को नुकस पहुचता है तो इसका मतलब कि इस मामले में जो भी आरोपी होंगे, जो भी दोशी होंगे ड्राग एंगल में, उनकी जाच में या उनसे जुड़ी हुई तमाम चीजों में, पूछताच में इसका असर पढ़ सकता है। 22 तारीक को जैसा कि आपको भी पता है कि 22 तारीक को फिर से इस मामले को लेकर कोट में सुनवाई होनी है और इसे दिन रिया चक्रवर्ती की बेल पर भी सुनवाई होगी तो क्या इन फाइलों के नुकसान के वजह से जो इसमें आरोपी हैं दोशी हैं वो छूट जाएंगे वो बच जाएंगे लोग तमाम तरह की आश्रंकाय लगा रहे हैं आश्रंका तो इसले भी है क्योंकि पूरे मामले में हमने देखा कि एक दिन पहले ही NCB के चीफ राकेश अस्थाना का एक बयान आया था राकेश अस्थाना ने अपने बयान में साफ तोर पर कहा था कि रिया चक्रवर्ती के मामले को छोटा समझने वाले इसे छोटा समझने की घूल कर रहे हैं ये पूरा बहुत बड़ा नाकसिस हो सकता है और इंटरनाशनल ड्रॉग कार्टल हो सकता है रिया चक्रवर्ती के मामले की जानकारी या रिया चक्रवर्ती का जो एंगल है ड्रॉग एंगल है वो भारत से बाहर का भी हो सकता है उन्होंने ऐसी आशुंका जिताई थी और अब जब आग लगने की खबर आ रही है तो इसका सीधा मतलब है कि जाच पर प्रभाव पढ़ेगा और जाच पर प्रभाव पढ़ने का मतलब है कि जो आरोपी हैं जो दोशी हैं उन्हें आने वाले दिनों में राहत मिलने की उम बीप पर गई